कलाम मुक़द्दस में से ज़बूर की किताब और उसका उनचास ज़बूर हम पढ़ेंगे। ऐ सब उम्मतो ये सुनो, ऐ जहान के सब बशिंदो कान लगाओ। क्या अदना क्या आला, क्या अमीर क्या फ़कीर। मेरे मुंह से हिकमत की बातें निकलेंगी और मेरे दिल का ख्याल पुरखुर्द होगा। मैं तमसील की तरफ कान लगाऊंगा, मैं अपना मोहमा स्तार पर बयान करूंगा। मैं मुसीबत के दिनों में क्यों डरूं, जब मेरा ताकुब करने वाली बदी मुझे घेरे हो। जो अपनी दौलत पर भरोसा रखते और अपने माल की कसरत पर फ़ख्र करते हैं, उनमें से कोई किसी तरह अपने भाई का फ़िदिया नहीं दे सकता, ना खुदा को उसका मुआवजा दे सकता है, क्योंकि उनकी जान का फ़िदिया गिरा बहा है, वो अब तक अदा ना होगा, ताकि वो अब तक जीता रहे और कब्र को ना देखे। क्योंकि वो देखता है कि दानिशमंद मर जाते हैं, बेवकूफ़ व हैवान खसलत बाहम हलाक होते हैं और अपनी दौलत औरों के लिए छोड़ जाते हैं। उनका दिली ख्याल ये है कि उनके घर हमेशा तक और उनके मस्कन पुश्त दर पुश्त बने रहेंगे। वो अपनी ज़मीन अपने ही नाम से नामज़द करते हैं, पर इंसान इज़्ज़त की हालत में कायम नहीं रहता। वो जानवरों की मानिंद है जो फना हो जाते हैं, उनका ये तराइक उनकी हमाकत है। तो भी उनके बाद लोग उनकी बातों को पसंद करते हैं। वो गोया पताल का रेवर ठहराए गए हों। मौत उनकी पासबान होगी। दयानतदार सुबह को उन पर मुसल्लत होगा और उनका हुस्न पताल का लुकमा होकर बेठिकाना होगा। लेकिन खुदा मेरी जान को पताल के इख्तियार से छुड़ा लेगा, क्योंकि वही मुझे कबूल करेगा। जब कोई मालदार हो जाए, जब उसके घर की हशमत बढ़े, तो तू खौफ ना कर, क्योंकि वो मरकर कुछ साथ ना ले जाएगा। उसकी हशमत उसके साथ ना जाएगी, ख्वाह जीते जी वो अपनी जान को मुबारक कहता रहा हो। और जब तू अपना भला करता है तो लोग तेरी तारीफ़ करते हैं, तो भी वो अपने बाप दादा की गिरोह से जा मिलेगा। वो रोशनी को हरगिज़ ना देखेंगे। आदमी जो इज़्ज़त की हालत में रहता है पुरखुर्द नहीं रखता। जानवरों की मानिंद है जो फना हो जाते हैं। खुदावंद का पाक कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। आमीन।